नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल SK जूकेशन में साथियों आपके लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है जो भी बच्चे वेक्ति जो भी केरला सरकल में GDS का फॉर्म भरना चाहे रहे थे किसी कारण बस वो फॉर्म नहीं भर पाए थे उनके लिए बहुत ही बड़ी खुसकबरी है क्योंकि केरला सरकल की डेट जो है एक्स्टेंट कर दी गई है इसकी लाज्ट डेट आपकी 10 तारिक थी जो खतम हो गई थी उसके वाद से फॉर्म ओपन होना बंद हो गया था उसके वाद आज से आपका कब से आज से ये अभी अपडेट कर दिया गया है 15 तारिक से आपका ये form वापिस से open हो गया है और जो 21 तारिक जो आने वाली 21 है 4-5 दिनों के बाद अब प्रहल की उस तारिक तक इस date को बढ़ा दिया गया है इसके मैं normal अगर मैं केरला सरकर की बात करूँ तो केरला सरकर में आपके 1421 पोस्ट आई थी जो काफी पोस्ट पदया कहलाते हैं आपके किसी भी बाद के बहुत सारे पदा आते हैं तो 14 सब बहुत ज्यादा कहलाते हैं तो अगर जो भी वेक्ती जो बच्चा इस सरकल में केरला सरकल में फॉर्म भरना चाहता था नहीं भरवाया था किसी करण तो वो भर ले इसकी अगर मैं और जानकारी दे दूँ तो आपका इसकी जो स्टार्टिंग डेट थी 8-3-2021 जो इंडेट थी साथ यहां पर दिखा रहा है इस साइड में ऑफिसियल साइड पर बट इसे बढ़ा दिया गया था कब तक 10 तारीक तक उसके बाद इसका डेट वापिस से ओपन किया गया है कबसे? 15-4-2021 से आप यहां पर देख सकते हैं 15-4-2021 से कब कर दिया गया है 21-4-2021 तक अगर आपको इसमें फॉलेट पन बनाए करना ये तो आपको को यहां पे जैसे आप देख सकते हैं यहां पे आपको 10th certificate डालना है, father name डालना है, mobile number डालना है, अधार number डालना है, आपका अपना email डालना है, date of birth डालना है, मैंने यह 36 गर्ज GDS के बारे में इस तरह का form भरके बताया था, बस आपको circle select करना रहता है कि आपको किस circle पर आपको form बरना जैसे यह यहाँ पर है circle which tenth path तो आपको अपने circle पर click करना आप जैसे केरला circle है मगर आप किसी और state के हैं तो भी आप form बर सकते हैं जैसे यह पूरे state के नाम दिये हैं तो यह यह पूछ रहा है कि आपने 10th कहां पास किया मगर जब इसका second page खुलेगा फी payment आएगा जैसे फी payment के मैं आपको दिखा देता हूं तो आपको जब registration हो जाएगा registration number आपको payment कर देना है इस तरीके से तीनों stage का मैंने 36 गर GDS में बताया था सेम प्रोसेस होता है अगर आप चाहें तो वो वीडियो जाकर देख सकते हैं बाकि आपको kerala GDS से regarding कोई भी आपको queries होती हैं तो आप comment के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं अगर आप official Indian post office से कुछ query करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको number मिल जाएगा जो मैं अपने description box पर ही डाल दूँगा आपको के मैंने भी बात की थी इसके पहले 10 तारिक को तो उन्होंने बताया थे कि हो सकता है कि date बढ़े और वो चीज हो भी गई तो इसलिए confirmation अगर आपको और कोई भी करना है कि आगे और date बढ़ सकती है तो आप Gmail भी कर सकते हैं पर केरला सरकर की Gmail भी दी हुई है और mobile नंबर भी दी है आपको कोई भी queries होती है तो केरला सरकर जो भी है जो भी वहां का Department of Post Office का वो आपसे इस नंबर पर बात कर लेगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो जानकारी सहज लगी हो आपके अन्रूप लगी हो त अपना प्यार हमें दिखाते रहिए और बेल आइकन जो जरूर दबा लिजेगा हमारे कोई भी आगा में वीडियो आते हैं तो आपको नौटिफिकेशन प्राप्त हो जगे धन्यवाद